Subu n sonu channel में आप सभी का स्वागत है। 18 जून को अमावस्या है और आषाढ़ महीना का रविवार का व्रत भी रहेगा। रविवार का व्रत सूर्य भगवान को समर्पित होता है। यह व्रत महिला पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। यह व्रत करने से जीवन के सारे कष्ट दूर होकर शत्रु का विनाश होता है, धन में अपार वृद्धि होती है। आप यदि रविवार का व्रत करते हैं तो सुबह स्वच्छ जल से नहाकर स्वच्छ कपड़ा पहन लें और सूर्य भगवान के सामने संकल्प लें कि आज मेरा व्रत रहेगा और सारी मनोकामना पूरा करिए और सूर्य भगवान की पूजा करिए। सारी सामग्री के साथ पूजा करें, आरती करें, भोग लगाएं और जल उनको ज़रूर से अर्पित करें। उस दिन नमक न खाएं और आरती करने से पहले सूर्य भगवान की जो व्रत कथा है या फिर जो रविवार की व्रत कथा है वो ज़रूर सुने। तो रविवार की व्रत कथा इस प्रकार है। आप यदि मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं की हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए सुनते हैं रविवार व्रत कथा। प्राचीन काल में एक नगर में एक बुढ़िया रहती थी। वह रविवार के व्रत करती थी और सुबह उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ कपड़ा पहनकर आंगन को गोबर से लीपती थी। उसके बाद सूर्य भगवान की पूजा करके भोजन तैयार करके भगवान को भोग लगाकर ही भोजन करती थी। सूर्यदेव की कृपा से उसे किसी प्रकार की चिंता और कष्ट नहीं था। धीरे धीरे उसके घर में धन की वृद्धि होने लगी और उस बुढ़िया को सुखी देख कर और उसके धन की वृद्धि देखकर एक पड़ोसन उससे जलने लगी और वो उपाय सोचने लगी कि क्या उपाय किया जाए कि इसके जो धन की वृद्धि को रोका जाए। तो एक दिन की बात है, पड़ोसन ने सोची कि अपनी गाय को घर के भीतर बांध दिया जाए, क्योंकि बुढ़िया पड़ोसन के गाय से गोबर लाती थी और अपना आंगन लीपती थी। तो जब वो अपने घर के अंदर गाय को बांध दी तो बुढ़िया माई को आंगन लीपने के लिए गोबर नहीं मिले और वो रविवार के दिन गोबर से नहीं लिपने के कारण सूर्य भगवान को भोग नहीं लगाया और स्वयं भी भोजन नहीं किया। सूर्यास्त होने पर बुढ़िया भूखी प्यासी सो गई, क्योंकि यह व्रत का नियम है कि सूर्यास्त होने के बाद कुछ भी खाते पीते नहीं हैं। इस प्रकार वो सो गई।
रात्रि में सूर्य भगवान उसको स्वप्न में दर्शन देकर भोग न लगाने के कारण पूछा। बुढ़िया ने सारी बात बता दी। सूर्य भगवान ने अपने भक्त की परेशानी का कारण जानकर दुख दूर करते हुए कहा, हे बुढ़िया माता, मैं तुमको ऐसे गाय देते हैं जो सभी इच्छाएं पूर्ण करती है। तुम हमेशा रविवार को पूरे गाय के गोबर से लीप कर भोजन बनाकर मेरा भोग लगाना और स्वयं भी भोजन करना। इस प्रकार उसको एक गाय मिल गई सूर्य भगवान की कृपा से। प्रातःकाल वो जब उठी और उसकी आंख खुली तो घर के आंगन में एक गाय और बछड़े को देखकर वो हैरान हो गई और साथ ही साथ पड़ोसन ने उस बुढ़िया के आंगन में बंधी गाय और बछड़े को देखी तो वो और ज़्यादा जलने लगी। बुढ़िया माई गाय और बछड़े को चारा खिलाया और तभी गाय ने सोने का गोबर दिया। गोबर को देखकर पड़ोसन की आंखें फट गई। बुढ़िया माई को पता नहीं चला कि गाय सोने के गोबर दी है। पड़ोसन ने मौका देखकर उस सोने का गोबर उठाया और अपने घर ले गई। इस तरह से रोज गाय सोने के गोबर देती और पड़ोसन सोने का गोबर लेकर अपने घर में रख देती। बुढ़िया माई को कुछ भी पता नहीं चलता। बहुत दिनों तक ऐसे ही चलता रहा। बुढ़िया को कुछ पता नहीं चलने के कारण सूर्य भगवान सोचे कि हो न हो पड़ोसन को कुछ भी इसको कुछ सिखाना चाहिए कि दूसरों का हानि करने से कैसा होता है। तो वो तेज आंधी चलाए। आंधी का प्रकोप देखकर बुढ़िया ने गाय को घर के भीतर बांध दिया। सुबह उठकर बुढ़िया ने देखा कि गाय तो सोने का गोबर दी है और उस दिन से उसे पता चला कि गाय तो सोने का गोबर दे रही है, तो वो भीतर बांधने लगी। और पड़ोसन को सोने का गोबर नहीं मिलने के कारण वो घबरा गई और राजा के दरबार में पहुंची। राजा को सारी बात बताकर बुढ़िया के बारे में सिखाना पढ़ाना करने लग गई। गाय के बारे में पता चला तो राजा सैनिक भेजकर बुढ़िया की गाय लाने का आदेश दिया।
सैनिक उसके घर में पहुँचे। उस समय बुढ़िया सूर्य भगवान को भोग लगाकर भोजन कर रही थी। राजा के सैनिकों ने बिना कुछ बोले गाय को खोलकर ले जाने लगे। बुढ़िया ने सैनिकों को गाय को न ले जाने के लिए बहुत प्रार्थना की, पर उन्होंने नहीं माने। गाय के चले जाने से बुढ़िया को बहुत दुख हुआ। इसलिए दुख नहीं हुआ कि सोने का गोबर नहीं मिलेगा, पर इसलिए कि गोबर नहीं मिलने के कारण घर के आंगन कैसे लिपा जाएगा। राजा बहुत खुश हुआ, पर जैसे ही अगले दिन सुबह वो उठा, सारे महल में गोबर ही गोबर दिखने लगा। और उसी रात ही भगवान सूर्य उसको सपने में आए और बोले, हे राजन, ये गाय तुम वृद्धा को लौटा दो, इसी में ही तुम्हारा भोला भला है। और राजा को सब बात का पता चला और वो गाय को वृद्धा के यहाँ पहुँचा दिए और साथ ही साथ कुछ धन भी दे दिए और क्षमा मांग कर प्रार्थना किए कि हम ऐसे गलती और नहीं करेंगे। इसके बाद राजा ने पड़ोसन को भी दंड दिया। इतना करने के बाद राजा के महल से गंदगी दूर हो गई। उस दिन से राज्य में घोषणा कराया गया कि सभी स्त्री पुरुष सूर्य भगवान का व्रत रविवार को करें, उनके प्रताप से सब कुछ संभव हो सकता है। रविवार का व्रत करने से सभी लोगों के घर धन धान्य से भर गए, चारों ओर खुशहाली चा छा गई और जो शारीरिक पीड़ा थी लोगों की वो भी दूर हो गई। तो ये है सूर्य भगवान के रविवार के व्रत कथा। जय हो सूर्य भगवान की जय हो।